दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की मुश्किलें लगातार बढ़ती ही जा रही हैं। वसूली रैकेट का दोस्तों जब से भांडाफोड़ हुआ है तब से देशमुख की रातों की नींद हराम हो चुकी है और गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है सो अलग। अब दोस्तों एक और ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही है जिससे देशमुख के साथ साथ अब उनके परिवार वालों की भी मुश्किलें लगातार बढ़ती दिखाई दे रही हैं। दरअसल अब ED यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के बेटे सलिल देशमुख को भी समन कर पूछताछ के लिए जो है बुलाने वाली है। बताया जा रहा है कि इस दौरान ED लैंड डील को लेकर सलिल देशमुख से पूछताछ कर सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक महाराष्ट्र के उरण तहसील में आठ एकड़ जमीन सलील ने एक कंपनी के जरिए ली थी, जिसमें दिल्ली की कुछ कंपनियां शामिल हैं। बताया यह जा रहा है कि यह लैंड डील 300 करोड़ रुपए में दोस्तों की गई थी। इस जमीन को खरीदने के लिए सलिल देशमुख ने कहां से पैसों का इंतजाम किया और इस धन का दरअसल स्रोत क्या है, सोर्स ऑफ इनकम के लिए जो है अब इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने उन्हें जो है समन भेज दिया है और ED इन सवालों के भी जवाब जानने की कोशिश करेगी क्या इसमें तत्कालीन गृह मंत्री अनिल देशमुख का भी कोई रोल है। इन तमाम बातों को लेकर ED सलिल देशमुख से पूछताछ करने वाली है। जब से दोस्तों अनिल देशमुख पर वसूली करवाने के आरोप लगे हैं, एक के बाद एक उनके परिवार वालों पर जो है मुसीबतों का पहाड़ टूटता जा रहा है। इससे पहले इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने अनिल देशमुख के बेटे ऋषिकेश देशमुख को नागपुर की उनकी कंपनियों को लेकर जो है समन भेजा था। ऋषिकेश ED के सामने पेश नहीं हुए और वकील के माध्यम से समय मांगा है। वहीं अब दूसरे बेटे को भी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से जल्द समन भेजने की जो है जानकारी निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों एक के बाद एक तमाम खुलासों के बाद ED लगातार देशमुख और उनके बेटों को समन तो भेज रही है, लेकिन कहीं ना कहीं ये सब लोग ED के सामने पेश होने से बचते हुए दिखाई दे रहे हैं। देशमुख तो चलो अपनी उम्र का बहाना, बीमारियों का बहाना बना रहे हैं, लेकिन उनके बेटे ऋषिकेश देशमुख ED के सामने पेश क्यों नहीं हुए? क्यों बार बार समन का जवाब वकील रूपी ढाल के जरिए दिया जा रहा है? अगर कुछ भी गलत नहीं किया है तो फिर जांच एजेंसी के सामने पेश होने में बुराई क्या है? एजेंसी के सामने पेश होने का डर दोस्तों ये साफ तौर से दर्शाता है कि थोड़ी बहुत नहीं बल्कि बहुत सारी गड़बड़ियां की गई हैं। और ED को दोस्तों शक है कि जितने भी मामले निकलकर अभी तक सामने आ रहे हैं सब में कहीं ना कहीं महाराष्ट्र के जो तत्कालीन गृह मंत्री थे अनिल देशमुख, उनका सीधे तौर पर इसमें हाथ है। इसीलिए तो ED यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट लगातार एक्शन में दिखाई दे रही है। पहले अनिल देशमुख को समन भेजा उन्होंने, तमाम कारण देकर पेश होने से इंकार कर दिया था अनिल देशमुख ने। तो देशमुख को लगा कि उनके इंकार करने से ED हाथ पर हाथ रखकर जो है बैठ जाएगी, लेकिन ED ने अपनी जांच को आगे बढ़ाया और अब देशमुख के दूसरे बेटे सलिल देशमुख भी मुश्किल में जो है पड़ चुके हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट उन्हें भी बहुत जल्द जो है सम्मन भेजने वाली है 300 करोड़ रुपए की लैंड डील को लेकर। अब दोस्तों ये देखने वाली बात होगी कि सलिल देशमुख ED के सामने पेश होते हैं या फिर अपने पिता अनिल देशमुख और भाई जो है ऋषिकेश देशमुख की तरह कोई बहाना बना लेते हैं।
दोस्तों, पूरा मामला कथित तौर पर करोड़ों रुपए की रिश्वत और उगाही से जुड़ा है, जिसके आरोप लगने के बाद अनिल देशमुख को गृह मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा था। वहीं इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट अनिल देशमुख के निजी सचिव संजीव पलांडे और निजी सहायक कुंदन शिंदे को भी गिरफ्तार कर चुकी है और लगातार इस मामले में जो है नए खुलासे हो रहे हैं जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ती है। तो पहले अनिल देशमुख के ऊपर जो है शिकंजा कसा गया, फिर उनके बेटे ऋषिकेश देशमुख को लेकर भी जो है तमाम सारी चीजें निकलकर सामने आई और अब इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट अनिल देशमुख के दूसरे बेटे सलिल देशमुख पर जो है रिमांड कसने की तैयारी कर रही है। उन्हें जो है अपने दफ्तर में पूछताछ के लिए बुलाने की जो है तैयारी में जुट चुकी है। बहरहाल जो लगातार अनिल देशमुख पर और उनके परिवार पर दरअसल जो शिकंजा कसता हुआ दिखाई दे रहा है, एक के बाद एक ED लगातार एक्शन में दिखाई दे रही है। इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।